तो सभी प्यारे छात्रों का एक बार फिर से स्वागत है और आज हम अपना तीसरा कदम आगे बढ़ाएंगे और समझने वाले हैं कि कोष्टक पर वर्ग लगे सवालों को हम कैसे हल कर सकते हैं। जैसे कि इस प्रकार के सवाल और इसके अलावा और भी हैं, तो ऐसे सवालों को हम कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो आज हम यही पढ़ने वाले हैं। इसके पहले हमने जो दूसरा हमने कदम जो बढ़ाया था उसमें पढ़ा था कि दो कोष्टकों का गुणा कैसे करते हैं। तो अगर आप प्लेलिस्ट से पढ़ रहे हैं तो आपको मालूम होगा और आपने ये सारी एक्सरसाइज अच्छे से करी होगी और हर एक चीज़ बारीकी से हमने समझी है। जो नए बच्चे हैं उनको मैं बताना चाहूँगा कि आप क्रम से पढ़ाई करिएगा, प्लेलिस्ट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी जाएगी। तो देखो, जब कोष्टक पे वर्ग लगा हो, जैसे कि ये आप देख पा रहे होंगे कि कोष्टक के ऊपर वर्ग लगा है, तो कैसे सॉल्व करते हैं। देखो, जैसे पहला क्वेश्चन ही हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले तो हम ये पूरा जो दिया गया है वो लिख लेते हैं। क्या दिया गया है, x, पहला सवाल ले लेते हैं, x प्लस दो का होल स्क्वायर ये दिया गया है। तो अब जो है इस पे वर्ग लगा है तो हम किस तरीके से इसको हल कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको एक सर्वसमीका याद करनी है। सर्वसमीका है a प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर a square plus B square plus two A B. इसको ऐसे भी पढ़ते हैं कि a धन b का होल वर्ग बराबर a वर्ग धन b वर्ग धन दो ए बी, ठीक है। तो ये सर्वसमीका आपको लिखना है और जैसे मैं नोट्स बनवाते जा रहा हूँ वैसे ही आप बनाते जाना। तो यहाँ पे ये सर्वसमीका लिख लेना, महत्वपूर्ण सर्वसमीका है, ए वर्ग धन बी वर्ग धन दो ए बी। और इसको अब याद कर लेना बहुत अच्छे से, पूरी ईमानदारी के साथ याद करना इसको। अब देखो मैं बताता हूँ। सबसे पहले आप हेडिंग डालोगे यहाँ पे सर्वसमीका। ऐसे सवालों को बहुत आसानी से आप कर सकते हो, बस टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। हेडिंग डाल देना सर्वसमीका। अब सर्वसमीका लिखने के बाद इसी के नीचे से ये पूरी सर्वसमीका लिख देना है। तो लिख दो a प्लस बी का, शुरू शुरू में थोड़ी सी प्रॉब्लम जाती है लेकिन फिर सब बनने लगता है। तो a प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर पूरी सर्वसमीका लिख दो a वर्ग धन b वर्ग धन टू ए बी। इतना कर लोगे। सवाल लिखा, सवाल लिखने के बाद उसके नीचे हेडिंग डाल दी सर्वसमीका और सर्वसमीका के नीचे ये पूरी सर्वसमीका लिख दी। ये कब लिख पाओगे, जब याद होगी तो याद कर लेना इसको, ठीक है। अब इसको हम हटा देते हैं।
अब आगे बढ़ते हैं। जैसे ही ये तुमने लिखा उसके बाद ये सवाल वापस इसके नीचे लिखेंगे, क्योंकि a प्लस बी का होल स्क्वायर यानी a प्लस बी का होल स्क्वायर ये भी तो है, तो ये पूरा सवाल इसके नीचे आ जाएगा। यानी कि फिर से वो सवाल हम इसके नीचे, जस्ट इसके नीचे लिखेंगे, x प्लस दो का स्क्वायर। बताओ इतना समझ आ जाएगा। अब हमें एक बात बताओ कि a के सामने कौन दिख रहा है, x, और b के सामने कौन दिख रहा है, दो, और वर्ग के सामने कौन है, वर्ग ही है, तो ये तो कैंसिल हो गए। मतलब a का सीधा सीधा मान कितना है, x है, b का सीधा सीधा मान कितना दिख रहा है, दो है। तो देखो बस अब बराबर के नीचे बराबर लगा लेना। क्या लिखा है, a वर्ग, तो a का मान कितना है, x, तो हो जाएगा x वर्ग। समझ गए। फिर प्लस लगा है तो प्लस लगा लोगे। फिर क्या लिखा है, b वर्ग, तो b का मान कितना है, दो, तो हो जाएगा दो का वर्ग। बोलो समझ पा रहे हो ना। फिर प्लस लगा है तो प्लस, फिर दो लिखा है तो दो, फिर a लिखा है तो a का मान कितना है, x, तो a की जगह पे x और b का मान कितना है, दो, तो b की जगह पे अगले कोष्टक में दो। समझ गए ना। फिर बराबर के नीचे क्या लगा दोगे, बराबर। फिर x वर्ग लिखा है उसको ज्यों का त्यों लिख दो, प्लस है तो प्लस, दो का वर्ग कितना होता है, चार होता है, फिर प्लस है तो प्लस। अब देखो इन तीनों का गुणा करना है तो संख्या का संख्या में कर दो, दो दूनी चार और x ज्यों का त्यों, क्योंकि x है ही नहीं गुणा करने के लिए, तो ये गुणा होके आ जाएगा चार एक्स, और यही जो है x प्लस दो का होल स्क्वायर का उत्तर होगा। ये आ गया आंसर। बताओ बन जाएगा कि नहीं। अब दूसरा सवाल ट्राई करना है, खुद से करना है, ठीक है। तो दूसरा सवाल क्या था, सबसे पहले दूसरा सवाल बताओ क्या था। तो आप कहोगे सर दूसरा सवाल था x प्लस तीन के ऊपर दो की घात थी, ठीक है, यही था ना। तो क्या करोगे, आपको लिखना है हल और यही चीज फिर से लिख देनी है, कौन सी, जो सवाल में दी गई है, x प्लस तीन का होल स्क्वायर। अब इसके नीचे लिखोगे क्या, सर्वसमीका, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप, क्योंकि शुरुआत है, अभी सीख रहे हो, तो क्या लिखोगे, सर्वसमीका, और सर्वसमीका के नीचे देख लेना कि a प्लस बी है ना, बीच में प्लस है ना, तो a प्लस बी का होल स्क्वायर लगेगी सर्वसमीका, तो वही सर्वसमीका लगाना, ठीक है। तो क्या लिखोगे, a, फिर लिखोगे प्लस, फिर लिखोगे b और इसका होल स्क्वायर कर दोगे।
फिर बराबर कितना आएगा, ए स्क्वायर, फिर होता है बी स्क्वायर। देखो मैंने तो याद कर ली है, आपको भी याद कर लेना है। ए वर्ग धन बी वर्ग धन दो ए बी, क्लियर है कि नहीं। अब इसके नीचे मैंने कहा जो सवाल दिया गया है उसको लिख लो। तो सवाल क्या है, एक्स प्लस तीन का होल स्क्वायर। ये देखो ये सवाल आ गया नीचे, बराबर के नीचे क्या लगा लो, बराबर। अब यहां देखो कि ए का मान कितना है, एक्स, प्लस है तो प्लस तो है ही, बी का मान कितना है, तीन, वर्ग है तो वर्ग भी है, तो ए की जगह पे x है और b की जगह पे तीन है, ये रख दो। तो a वर्ग है तो a की जगह पे x रख सकते हैं, तो x वर्ग हो जाएगा। फिर प्लस लगा है तो प्लस लगा लो। फिर b का मान कितना है, तीन है, तो तीन का भी क्या हो जाएगा, वर्ग हो जाएगा, तो होल वर्ग इस तरीके से लगा के प्लस है तो प्लस लगा दो, दो लिखा है तो दो लिख दो, और a लिखा है तो a की जगह पे फिर से x, मतलब a और b के मान बस बदलना है, तो a की जगह पे फिर से x लिख लो और b की जगह पे फिर से कितने लिख लो, तीन लिख लो, ठीक है ना। अब बराबर के नीचे इसको फिर से आप चाहो तो लिख सकते हो कंटिन्यू कि x प्लस तीन का होल स्क्वायर बराबर, और ये देखो x वर्ग है तो x वर्ग ही रहेगा, लेकिन तीन का वर्ग, तीन के ऊपर वर्ग है, इसका मतलब तीन को गुणा में दो बार लिखना है क्योंकि दो की घात लगी है, तो तीन तिरका नौ हो जाएगा, और प्लस है तो प्लस, और संख्या का संख्या में गुणा कर दो, तीन दूनी छः और x ज्यों का त्यों, तो x वर्ग धन नौ धन छः एक्स, ये आंसर आ जाएगा। इसको और जमा के लिखना है सिस्टमेटिक, तो पहले x वर्ग फिर छः एक्स फिर नौ, यानी संख्या सबसे आखिरी में लिखती है, पहले दो की घात फिर एक की घात फिर संख्या, ये सही क्रम होता है लिखने का एक द्विघात समीकरण का, या द्विघात बहुपद है। अभी तो ये बराबर में जीरो नहीं है क्योंकि अभी आएगा जब सवाल उसमें रहेगा, तो ये इस तरीके से आप कर सकते हो। अब तीसरा सवाल क्या दिया गया था बताइए, दो एक्स धन पांच का वर्ग, क्या आप कर पाओगे इस सवाल को? यहाँ पे हम सवाल लिख लेते हैं। तो ये देखो ये सवाल दिया गया है, अब इसको करना है तो सबसे पहला स्टेप क्या है बताओ। तो आप कहोगे सर सबसे पहले हम ज्यों का त्यों लिखेंगे, यानी दो एक्स धन पांच का वर्ग, ये हमने ज्यों का त्यों लिख दिया। उसके बाद क्या करोगे, उसके बाद लिखोगे यहाँ पे सर्वसमीका, क्या लिखोगे, सर्वसमीका। अब आपको पता कैसे चलेगा कि कौन सी सर्वसमीका लगानी है, सवाल देख के। इसको a मानोगे, इसको b मानोगे, तो a धन b का होल वर्ग है, तो वही सर्वसमीका लगेगी, तो सर्वसमीका और नीचे सर्वसमीका लिखोगे, a धन b का होल वर्ग बराबर a वर्ग धन बी वर्ग धन दो ए बी। बिल्कुल सरल है ये सर्वसमीका। अब इसके नीचे फिर से वो सवाल लिखोगे, क्या है? दो एक्स और धन पाँच। ये पूरा सवाल ऊपर से देख के फिर से लिख लिया, ठीक है। शुरुआत है, बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करते रहना। ए का मान कितना है? दो एक्स, और बी का मान कितना है? पाँच। प्लस है तो प्लस, वर्ग है तो वर्ग। तो जहाँ ए आएगा वहाँ क्या रखोगे? दो एक्स रखोगे। जहाँ बी आएगा वहाँ क्या रखोगे? पाँच रखोगे। तो ए आया है तो ए की जगह पे क्या रखोगे? दो एक्स। तो यहाँ पे आ जाएगा दो एक्स और वर्ग लगा है, यहाँ भी क्या लगा दोगे? वर्ग लगा दोगे। फिर प्लस है तो यहाँ पे प्लस लगा दोगे। फिर बी लिखा है तो बी का मान कितना है? पाँच है। तो पाँच लिख के बी के ऊपर वर्ग लगा है तो पाँच के ऊपर भी क्या हो जाएगा? वर्ग हो जाएगा। फिर प्लस है तो प्लस लगा दिया। फिर दो है तो दो लिख दिया। फिर क्या है? ए, ए का मान फिर से दो एक्स है तो ए का मान दो एक्स रख देना। और बी का मान कितना है? पाँच है, तो बी की जगह पे पाँच रख देना। बोलो समझ पा रहे हो ना? फिर बराबर के नीचे बराबर। अब दो एक्स के ऊपर वर्ग लगा है, इसका मतलब क्या होगा? रफ में समझते हैं। दो एक्स के ऊपर वर्ग लगा है, इसका मतलब है दो एक्स गुणित दो एक्स। क्लियर? मतलब दो एक्स को गुणा में दो बार लिखोगे तो संख्या का गुणा संख्या में करोगे तो दो दूनी चार, और एक्स का गुणा एक्स में करोगे तो एक्स वर्ग। पहले कदम में मैंने आपको ये सिखाया है। तो कितना आ गया? चार एक्स वर्ग आ गया। फिर प्लस है तो प्लस लगा दो, पांच का वर्ग यानी पांच गुणित पांच। कई बच्चे पांच दूनी दस कर देते हैं, गलत हो जाएगा। पांच के ऊपर वर्ग है, इसका मतलब पांच को गुणा में दो बार लिखना है, तो पांच को गुणा में दो बार लिखा तो पचम पच्चीस आ गया, तो यहाँ पे पच्चीस आ गया। फिर प्लस है तो प्लस लगा दो। फिर गुणा इन तीनों को करना है, क्योंकि कोष्टक का मतलब गुणा होता है, तो संख्या का पहले संख्या में, तो पांच दूनी दस और दस दूनी बीस, पहले कदम में ये सीखा था। और x अकेला है तो उसको चिपका के लिख दो। अब आप चाहो तो इसको सिस्टमेटिक जमा के लिख सकते हो, मतलब पहले दो की घात, फिर एक की घात वाला और फिर अचर पद। तो पहले लिख दिया कि चार एक्स वर्ग, फिर लिख दिया कि बीस एक्स और फिर सबसे आखिरी में लिख दिया पच्चीस, और यही आंसर आ जाएगा। इसका आंसर ये आएगा, मतलब इसका जो हमने आंसर निकाला है वो यहाँ पे आ गया। तो समझ पा रहे हो ना? तो ऐसे तरीके से आप करना है। और एक माइनस वाला जो है वो माइनस की सर्वसमीका होगी, ये प्लस वाला है तो ये प्लस की सर्वसमीका है। अब मैं आपको कुछ और सवाल करवा देता हूँ।
जैसे इस बार सवाल दिया गया है कि x माइनस दो का वर्ग माइनस वाला सवाल है। अभी तक आप देख रहे थे तो यहाँ पे सभी में प्लस लगा था, यहाँ भी प्लस, यहाँ भी प्लस, यानी प्लस लग के होल वर्ग था, प्लस लग के होल वर्ग था, प्लस लग के होल वर्ग था। लेकिन अब देखोगे तो माइनस लग के होल स्क्वायर लगा है, तो इसको कैसे करोगे? देखो अब इसमें सर्वसमीका जो है प्लस वाले में तो ये वाली होती थी, लेकिन माइनस वाले में अब ये वाली सर्वसमीका लगेगी। यहाँ पे देखो इन दोनों में क्या अंतर है, दोनों याद ही तो हो जाएंगी। यहाँ पे अगर प्लस लग के होल स्क्वायर होता है तो प्लस टू ए बी होता है, लेकिन माइनस लग के होल स्क्वायर होता है तो माइनस टू ए बी होता है और कुछ भी फर्क नहीं आता। तो बस इतना तो याद ही हो गया। बताओ दोनों सर्वसमीका लिख लोगे ना एक जगह और अच्छे से याद कर लोगे ना। प्लस वाला है तो केवल प्लस टू ए बी होगा, लेकिन माइनस लग के होल स्क्वायर लगा है तो माइनस टू ए बी होगा। बस इतना ही है, ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो चलिए अब हम इसको करते हैं। सबसे पहले आपको मैंने क्या बताया कि जो दिया गया है उसको लिखना है, ठीक है। कितनी भी जल्दबाजी हो तरीके से ही करना है सवाल को बहुत अच्छे से। अब उसके नीचे आपको लिखना है सर्वसमीका। क्या लिखना है? सर्वसमीका, ठीक है, ये लिख लोगे। उसके बाद आपको क्या करना है, दो सेमी इस तरीके से सेमी कॉलन, इसके नीचे सर्वसमीका लगानी है। अब आप देख पा रहे हैं कि माइनस लग के होल स्क्वायर है तो माइनस वाली सर्वसमीका है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर बराबर, देखो ए का तो वर्ग रहता ही है, प्लस भी रहता है। कई बच्चे कंफ्यूज होते हैं माइनस है तो माइनस लगा देंगे, नहीं, यहाँ पे प्लस ही रहेगा और प्लस का क्या रहेगा, बी स्क्वायर। लेकिन अब आएगा माइनस और साथ में क्या रहता है, टू ए और बी रहता है। अब ये सर्वसमीका है, इसके नीचे वो सवाल लिखेंगे जो दिया गया है। तो फिर से हमने वो सवाल लिखा, लिखा x माइनस दो का होल स्क्वायर। बोलो समझ पा रहे हो ना, बराबर लगा है तो बराबर। अब देखो यहाँ पे a का मान सीधा x है और माइनस है तो माइनस है और b का मान दो है। समझ पा रहे हो कि नहीं? माइनस है तो माइनस है, लेकिन b का मान कितना है, दो है, वर्ग है तो वर्ग है। तो देखो a वर्ग है तो a का मान कितना है, x अकेला, तो x पे भी क्या हो जाएगा, वर्ग हो जाएगा। फिर प्लस लगा है तो प्लस लगा देंगे, b, b का मान कितना है, दो है, b का वर्ग है तो दो पे भी क्या हो जाएगा, वर्ग हो जाएगा। कई बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज होते हैं कि b का मान माइनस दो होगा, नहीं होगा, क्योंकि माइनस है तो माइनस भी तो है ना, तो b का मान कितना होगा, दो होगा। अब माइनस है तो माइनस लगा के दो है तो दो लिख दो, a का मान कितना है, a का मान x है तो कोष्टक में x लिख दोगे, और b का मान कितना है, दो है तो कोष्टक में दो लिख दोगे।
फिर बराबर है तो बराबर के नीचे बराबर लगा के x के ऊपर कितने की घात है, दो की घात है तो दो की घात ही रहेगी, प्लस है तो प्लस, दो के ऊपर दो की घात है तो चार आ जाएगा, ठीक है, इसका उत्तर दो का दो गुणित दो यानी दो दूनी चार। माइनस है तो माइनस लगा रहने दो, संख्या का संख्या में करो, दो दूनी चार और x ये ज्यों का त्यों, इस क्रम से जमा के लिख दो, यानी पहले दो की घात वाला, फिर ये x वाला माइनस का है ना, और फिर ये प्लस का चार सबसे पीछे लिख दो, और यही जो है आंसर आ जाएगा। बताओ माइनस की सर्वसमीका लगाने में क्या प्रॉब्लम है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो कोई भी सवाल हो आप बहुत ही आसानी से कर सकते हो। अब ये जो सवाल है ये आपको खुद से करना है, x माइनस पाँच का वर्ग, ये खुद से करना है, आप इसको होमवर्क समझें चाहे अभी कर लें। अब मैं आपको कराऊंगा एक और सवाल जो कि है तीन एक्स माइनस दो के ऊपर दो की घात, ये सवाल मैं करवा रहा हूं, तो बहुत अच्छे समझना। देखो सबसे पहले तो जो दिया रहता है हम उसको लिख लेते हैं, यानी कि जो दिया है वो है तीन एक्स माइनस दो के ऊपर दो की घात। अब नीचे हम क्या लिखते हैं, सर्वसमीका, माइनस लग के होल स्क्वायर लगा है ना, तो सर्वसमीका हमने लिखा सबसे पहले, ठीक है, सर्वसमीका। उसके बाद सेमी कॉलन मार दिया। नीचे देखो सर्वसमीका a माइनस बी का होल स्क्वायर लगाएंगे, क्योंकि हमें दिख रहा है कि माइनस का होल स्क्वायर है तो यही लगेगी, और ये हमने याद कर ली थी, क्या थी, a वर्ग धन बी वर्ग माइनस टू ए बी, यही थी ना। इसके नीचे सवाल लिखेंगे जो कि दिया गया है तीन एक्स माइनस दो का वर्ग, अब बराबर है तो बराबर। अब देखो a का मान कितना है तीन एक्स, माइनस है तो माइनस है, b का मान सीधा दो है, तो a का वर्ग है यानी a का यानी तीन एक्स का वर्ग है, तो यहाँ पे लिखेंगे तीन एक्स का वर्ग। फिर प्लस है तो प्लस लगा दिया, b का मान कितना है दो है, तो यहाँ पे हो जाएगा दो का वर्ग। फिर माइनस है तो माइनस है, और दो लिखा है तो दो है, और a का मान कितना है तीन एक्स है, देखो दिख रहा है ना, तो a की जगह पे तीन एक्स लिख दिया, और b का मान कितना है दो है, तो b की जगह पे दो रख दिया। अब देखो ये है तीन एक्स के ऊपर दो की घात, तो रफ का यूज कर लेंगे, और तीन एक्स के ऊपर दो की घात मतलब तीन एक्स गुणित तीन एक्स, दो की घात है ना तो दो बार गुणा में लिख लिया। अब संख्या का गुणा संख्या में, तीन तिरका नौ, एक्स का गुणा एक्स में तो कितना हो जाएगा एक्स स्क्वायर हो जाएगा, तो यहाँ पे आएगा नौ एक्स स्क्वायर। अब देखो दो का वर्ग तो चार होता है और माइनस लगा है तो माइनस, संख्या का गुणा संख्या में करो, तीन दूनी छः और छह दूनी बारह, तो बारह है और ये एक्स हो जाएगा। अब इसको जमा के लिख दो, यानी कि नौ एक्स स्क्वायर माइनस का बारह एक्स पहले लिख दिया और प्लस का चार बाद में लिख लिया।
तो ये हो गया जो सर्वसमीका लगा के हमने सवालों को किया है। तो होल स्क्वायर लगा हो तो सवालों को ऐसे करते हैं। अब ये बेसिक क्यों पढ़ाना जरूरी था, क्योंकि अभी आपको द्विघात समीकरण चेक करना पड़ेगा कि है कि नहीं, तो ये वर्ग वाले सवालों को हल करना होगा। तो इसलिए ये सर्वसमीकाएँ याद कर लो, और ये सर्वसमीकाएँ मैं आगे चल के लेक्चर्स में पूछूंगा तो आप पे बननी चाहिए, ठीक है। तो ये दोनों सर्वसमीकाएँ अच्छे से याद कर लो, और ये द्विघात समीकरण का व्यापक रूप ये भी याद कर लो, ठीक है। ये तीनों चीज़ें याद कर लेना। फिर एक घन वाली सर्वसमीका भी है, तो अगले वीडियो लेक्चर में उसकी चर्चा होगी, लेकिन अगर आप याद करके आएंगे तो और अच्छा रहेगा, तो ये भी याद कर लेना, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। बाकी प्लेलिस्ट चेक करते रहना और अच्छे से पढ़ाई करते रहना, नोट्स बनाते जाना प्रॉपर तरीके से जैसे मैं करवा रहा हूँ। तो कॉपी पेन लेकर बैठा करो, जैसे जैसे मैं लिखता जा रहा हूँ वैसे वैसे लिखते जाओ, समझते जाओ, ठीक है। तो गणित आपकी बहुत स्ट्रांग हो जाएगी, ठीक है। और गणित एक ऐसा विषय है कि अगर अब अभी की दसवीं की गणित बनेगी तो ग्यारहवीं की भी बनेगी और बारहवीं की भी बनेगी। मतलब ये केवल अभी के लिए नहीं है, हर एक चीज़ ग्यारहवीं में भी है, बारहवीं में भी है, और आप इलेवेंथ क्लास में गणित विषय लेके ही आगे बढ़ बढ़ जाओगे। तो गणित विषय लेना है ना ग्यारहवीं में, तो उसके लिए अच्छे से पढ़ाई करनी है, और नहीं भी लेना है, कुछ और एम है, तो भी टेंथ लेवल पे टॉपर की पढ़ाई तो करनी ही है अच्छे से, ठीक है। Thank you.